Hello everyone, आज मैं lavender essential oil का review कर रही हूँ यह है good vibes lavender essential oil 10 ml का है यह इसमें आपको छोटी बड़ी दोनों की packaging मिल जाएगी market में वैसे तो बहुत सारे brands के essential oils है पर वो बहुत costly होते है हर कोई आसाने से afford नहीं कर पाता पर good vibes आपको बहुत अच्छी quality और quantity के oil देता है और यह बहुत cheap rate में मिल जाते है good vibes एक brand है जिसके products आपको सिफ purple.com पर ही मिलेगे और essential oils की भी काफी बड़ी range लांच की है good vibes ने मेरे पास भी काफी सारे essential oils है तो आज हम बात करेंगे lavender essential oil के बारे में यह कुछ इस सारा के cardboard box में आता है और यह 165 रुपीस का है इसकी shelf life दो साल है और इसको कैसे यूज करना है वो भी इस पर दिया हुआ है गुडवाइस की packaging परसनली मुझे बहुत ज्यादा पसंद है essential oils को आप जब भी इस्तेमाल करें तो इसे डाइल्यूट करके ही इसे direct skin पर apply नहीं करना है आप अपनी पसंद का कोई भी carrier oil ले सकते हैं सिर्फ आपको 5 ml carrier oil लेना है और 4-5 drops आपको essential oil की mix करना है और फिर आप इसे अपने skin और बालों पर apply करें lavender की खुश्बू बहुत ही अच्छी होती है बहुत calming बहुत soothing होती है इसकी खुश्बू और ये acne को भी ठीक करता है बालों को लंबा घना शाइनियर और मजबूत बनाता है इसे आप as a room freshener भी इस्तेमाल कर सकते हैं 8-10 drop आप इसे spray bottle में पानी के साथ मिक्स करें और room में spray कर दें पूरा कमरा महकने लगेगा इससे अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है तो इसे यूज करने से पहले आप इसका patch dust ज़रूर कर लें डार्क सर्कल्स के लिए इसे आप aloe vera gel में मिक्स करके लगाएं Good Wives के products की सिफ एक ही बात मुझे अच्छी नहीं लगी कि इनके साथ कोई भी dropper नहीं आता यहां open करने पर हमें यहां सिफ एक stopper मिलता है जैसे oil निकालने में बहुत problem होती है यह बहुत affordable भी है और अच्छी quality का product है तो आप इसे जरूर रह कीजिए तो यह था मेरा review उम्मीद है आपको मेरा video पसंद आया हो पसंद आया हो तो please like करे, share करे, comment करे, subscribe करे आप मेरे चैनल पर और भी बहुत सारे beauty products के reviews देख सकते हैं Thank you so much for watching